नमस्कार, आप देख रहे हैं deshrojana और मैं किरण शर्मा। haryana में विधानसभा चुनावों का माहौल बना हुआ है और इस बीच सबसे बड़ी खबर ये है कि चुनावों की जो तारीखें थी उनमें बदलाव कर दिया गया है। हाल ही में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली ने मांग की थी कि चुनावों की तारीख को बदल दिया जाए और इस मांग को मान लिया गया है। अब चुनाव 1 अक्टूबर की जगह 5 अक्टूबर को होंगे और मतदान की गिनती 8 अक्टूबर को होगी। इस बीच इस वीडियो में आपसे चर्चा करने चली हूँ पलवल की राजनीति की और पलवल की राजनीति इस दौरान किन उतार चढ़ावों से गुजरी है, इस पर चर्चा करेंगे। बीजेपी की पितृ पार्टी कही जाने वाली जनसंघ 21 अक्टूबर 1951 में अस्तित्व में आई थी और करीब 25 सालों बाद इसका विलय जनता पार्टी में हो गया। इसके बाद ये पार्टी भारतीय राजनीति में सक्रिय रही और 1977 में बीजेपी और आरएसएस की विचारधारा से जनता पार्टी के मूलचंद मंगला विधायक बने। इसके अलावा 1982 में कल्याण सिंह और 1987 में सुभाष कत्याल विधायक बने थे। इस समय तक पलवल अलग जिला नहीं बना था, लेकिन 15 अगस्त 2008 को पलवल नए फरीदाबाद जिले का हिस्सा बन गया और haryana के 21वां जिला बन गया था। इसके बाद पलवल होडल हथीन विधानसभा सीट जो फरीदाबाद लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आती है, यहाँ चुनाव हुआ। 2009, 2014 और 2019 में यह चुनाव हुए और 2009 के विधानसभा चुनावों में बीजेपी के सभी कैंडिडेट्स की जमानत जब्त हो गई और पलवल की सीट सुभाष चौधरी के पास चली गई। 2014 के चुनावों में बीजेपी की तरफ से पलवल में दीपक मंगला, हथीन से हर्ष कुमार और होडल से रामरतन ने चुनाव लड़ा। होडल विधानसभा सीट फरीदाबाद लोकसभा में आती है, जबकि जिला पलवल लगता है। इस दौरान दीपक मंगला दूसरे नंबर पर रहे, हथीन से हर्ष कुमार तीसरे और होडल से रामरतन तीसरे चौथे नंबर पर, मतलब दोनों रहे। ऐसे में कहा जा सकता है कि दोनों चुनावी रेस में काफी पिछड़ गए थे। इस बीच बीजेपी को तीनों सीटों पर बहुमत हासिल नहीं कर पाई थी और 2014 में माहौल कांग्रेस के विपरीत होने के बावजूद भी करण सिंह दलाल विधायक बन गए थे। इसके बाद 2019 के विधानसभा चुनावों में पलवल से दीपक मंगला, होडल से जगदीश नायर और हथीन से प्रवीण डागर ने बाजी मार ली और कमल खिल गया। इस दौरान बीजेपी की जीत में साउथ haryana ने भी बेहद अहम भूमिका निभाई थी। 2014 के चुनावों में बीजेपी की जीत के बाद पलवल के विधायक दीपक मंगला मुख्यमंत्री के राजनीतिक सलाहकार के रूप में कार्यरत रहे और उन्होंने इस पद पर भी काम किया। इसके बाद बीजेपी प्रत्याशी दीपक मंगला ने पलवल से 5 बार विधायक रहे कांग्रेस प्रत्याशी करण सिंह दलाल को सबसे ज्यादा मतों से पराजित किया। होडल से 4 बार विधायक रहे कांग्रेस प्रत्याशी उदयभान भी बीजेपी के जगदीश नायर से नजदीकी लड़ाई में चुनाव हार गए। हथीन में 2 बार विधायक और haryana विकास पार्टी शासनकाल में सिंचाई मंत्री रहे जेजेपी प्रत्याशी हर्ष कुमार भी चुनाव हार गए और बीजेपी प्रत्याशी प्रवीण ने कांग्रेस उम्मीदवार मोहम्मद इजराइल को पराजित किया। मोहम्मद इजराइल उस समय दूसरे नंबर पर रहे।
अब 2024 के विधानसभा चुनाव हैं और ऐसे में सबकी नज़रें इस बात पर टिकी हुई हैं कि इस बार वो कौन सा चेहरा होगा जो बीजेपी को जीत हासिल करवा सकता है। तमाम नाम सामने आ रहे हैं, कई चेहरों पर चर्चा चल रही है, सभी अलग अलग नाम ले रहे हैं और क्योंकि इस बार जनता भी सतर्क है और अपने मन में अपना मनपसंद उम्मीदवार, अपना मनपसंद विधायक चुन चुकी है, तो फाइट थोड़ी टफ होती नजर आ रही है। लेकिन सुर्खियों में जो नाम सामने आ रहे हैं उनमें पलवल से दीपक मंगला, राजीव कत्याल, गौरव गौतम टॉप पर हैं। इसके अलावा होडल से सिटिंग एमएलए जगदीश नायर, हरेंद्र रामरतन और नवीन रोहिल्ला का नाम आगे आ रहा है। नवीन रोहिल्ला के बीजेपी ज्वाइन अभी नहीं की है, लेकिन उनके लिए एक सर्वे करवाया गया था जिसके आधार पर वह भी एक मजबूत कैंडिडेट साबित हो सकती हैं। हथीन की अगर बात करें तो यहाँ से केहर सिंह जो कि एक्स एमएलए रह चुके हैं, प्रवीण डागर, सहरावत पाल, मनोज रावत ये नाम आगे चल रहे हैं। अब सवाल है कि क्या ये कैंडिडेट बीजेपी को विधानसभा चुनावों में जीत दिलवाने में कामयाब हो सकते हैं, क्योंकि इस बार कांग्रेस भी कड़ी टक्कर देती हुई नजर आ रही है। ऐसे में क्या इन नामों पर अंतिम मोहर लगाना बीजेपी के लिए फायदेमंद हो सकता है या किसी और चेहरे पर विचार करना ज़्यादा उचित रहेगा? आपकी इस बारे में क्या राय है कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। और आपके हिसाब से इन तीनों सीटों पर कौन मजबूत कैंडिडेट हो सकता है जो बीजेपी की इस बार विधानसभा चुनावों में जीत हासिल करवा सकता है? अपने विचार भी हमें ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह की खबरों के लिए देखते रहिए deshrojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें deshrojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।